affle india ने 10 नए पेटेंट के लिए दिया आवेदन, बढ़त के साथ बंद हुआ कंपनी का share. Global technology solutions firm Affle India limited के शेयरों में 23 नवंबर को शुरुआती कारोबार में चार परसेंट से भी ज्यादा तेजी देखने को मिली। कंपनी ने भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़े 10 नए पेटेंट के लिए आवेदन दिया है। स्टॉक एक्सचेंज नोटिफिकेशन में आईटी फर्म ने बताया कि इन अतिरिक्त पेटेंट के लिए 22 नवंबर को आवेदन किया गया। Global technology solutions firm Affle India limited के शेयरों में 23 नवंबर को शुरुआती कारोबार में चार परसेंट से भी ज्यादा तेजी देखने को मिली। कंपनी ने भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई से जुड़े 10 नए पेटेंट के लिए आवेदन दिया है। स्टॉक एक्सचेंज नोटिफिकेशन में आईटी फर्म ने बताया कि इन अतिरिक्त पेटेंट के लिए 22 नवंबर को आवेदन किया गया। कंपनी ने पिछले हफ्ते भी पांच पेटेंट के लिए आवेदन किया था। कंपनी ने बताया कि इन पेटेंट्स का मकसद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ऑटोमेशन के क्षेत्र में इनोवेशन को मजबूत करना है। हाल में जिन पेटेंट्स के लिए आवेदन दिया गया है उनमें पर्सनलाइज्ड मशीन लर्निंग या एआई मॉडल और डेटा ट्रांसफर करने से जुड़े सिस्टम और मेथड शामिल हैं। इसके अलावा एआई एजेंट टेस्टिंग के जरिए फ्रॉड का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले सिस्टम और मेथड से जुड़े पेटेंट के लिए भी आवेदन किया गया है। कंपनी ने जटिलता, पर्सनलाइजेशन और ट्रेनिंग के आधार पर डुप्लीकेट एआई एजेंट्स के असेसमेंट से जुड़े सिस्टम और मेथड के लिए भी पेटेंट दायर किया है। साथ ही एआई एजेंट्स को सॉलिडेटेड ट्रेनिंग, दिल की धड़कन की पुष्टि और कम से कम गलतियों के साथ काम करने से जुड़े सिस्टम और मेथड के लिए पेटेंट फाइल किया गया है। हाल में दायर कुछ और पेटेंट में प्रोग्रेसिव ट्रेनिंग, दिल की धड़कन की पुष्टि, कम से कम गड़बड़ी से जुड़े सिस्टम और मेथड भी शामिल हैं। इसके अलावा एआई एजेंट्स की मदद से पर्सनल डेटा स्टोरेज को मैनेज करने और उसकी कैटेगरी तय करने से जुड़े सिस्टम और मेथड के लिए भी पेटेंट फाइल किया गया है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में 23 अक्टूबर को एक दशमलव छह एक परसेंट की बढ़ोतरी के साथ एक हजार चौरासी दशमलव छह शून्य रुपये पर बंद हुआ।